अगर आप जानना चाहते हैं कि किस तरह से हम अपने हाथों और पैरों को खूबसूरत बना सकते हैं बिना सैलून जाए, घर पर ही, वो भी घर के ही इंग्रेडिएंट्स से, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाली है। तो मेरे साथ रहिएगा, कीप वॉचिंग। Assalam o alaikum, मैं Seemab Haider and welcome back to my YouTube channel. काफ़ी दिन हो गए थे मुझे निकाब ट्यूटोरियल्स बनाते हुए, तो आज मैंने सोचा क्यों ना कुछ डिफरेंट किया जाए। तो आप में से अक्सर लड़कियां मुझे वक्तन फ़वक्तन रिक्वेस्ट कर रही थीं कि आप ही आपने स्किन केयर और ड्रेस डिज़ाइनिंग से रिलेटेड वीडियोस बिल्कुल बनानी छोड़ दी हैं, आप सिर्फ निकाब ट्यूटोरियल्स बना रही हैं। तो ऐसा नहीं है, मैंने छोड़ा नहीं था, बट आप लोगों की फरमाइशें इतनी आ रही थी निकाब ट्यूटोरियल्स की कि एक के बाद एक ट्यूटोरियल बन रहे थे। बट इंशाल्लाह अब मैं ब्यूटी टिप्स और ड्रेस डिज़ाइनिंग वीडियोस भी कंटिन्यूसली बनाती रहूँगी। तो आज मैं एक home made manicure pedicure share करूँगी आपसे। ये सीलेक और कॉफ़ी को यूज़ करते हुए बहुत ही इफ़ेक्टिव है और रिज़ल्ट्स बिल्कुल सैलून जैसे हैं और इसके सारे इंग्रेडिएंट्स जो हैं वो घर के ही हैं। तो वीडियो को एंड तक देखिएगा ताकि आपको अच्छी तरह से समझ में आ सके। सबसे पहले अपने नेल्स को कट करें और कोई भी अपने पसंद का शेप दे लें नेल्स को। उसके बाद एक टब में नीम गर्म पानी डालें, थोड़ा सा उसमें शैम्पू ऐड करें, आप बॉडी वॉश भी ले सकते हैं। अब एक चम्मच खाने का सोडा ऐड करें भरकर और एक लेमन का जूस ऐड करें, छिलके भी उसी में डाल दें, अच्छी सी झाग बनाएं और पैरों को उसमें 15 मिनट्स के लिए सोक करने के लिए छोड़ दें। जब तक पैर सोक हो रहे हैं हम जल्दी से क्या करते हैं, स्क्रब बना लेते हैं। बट उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर आने वाले नए हैं और आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन भी प्रेस कर लें ताकि मैं इस तरह की जब भी कोई अमेजिंग सी वीडियो अपलोड करूं तो आप उसे मिस ना कर सकें। और जो लोग अब तक मेरे साथ हैं और मुझे कंटिन्यूसली देख रहे हैं उनका बहुत बहुत शुक्रिया मुझे इतना सारा प्यार देने के लिए और मेरी वीडियोस को पसंद करने के लिए। तो चलें अब विदाउट टाइम वेस्ट स्क्रब बनाते हैं। स्क्रब बनाने के लिए हमें इन तीन चीज़ों की ज़रूरत होगी, जिसमें है शुगर, ये पिसे हुए चावल हैं मोटे-मोटे पिसे हुए, आप चाहें तो चावल का आटा भी ले सकते हैं। और ये तीसरी चीज़ जो है और मेन इंग्रेडिएंट है ये स्क्रब का, ये है कॉफ़ी। तो मैं यहाँ पर एक साशे ले रही हूँ कॉफ़ी का और इसे अब मैं एक बाउल में डालूँगी और जितनी कॉफ़ी होगी उसी हिसाब से मैं उसमें शुगर और पिसे हुए चावल ऐड करूँगी। तो ये जो है एक टीस्पून के करीब है कॉफ़ी, तो इसमें इसी हिसाब से मैं, अ, चावल भी ऐड करूँगी पिसे हुए और शुगर भी ऐड करूँगी। तो ये एक स्पून में डाल रही हूँ भरकर।
अब इतनी ही मैं इसमें शुगर भी ऐड करूँगी। ये तीनों चीज़ें जो है आपकी स्किन के लिए बहुत ही बेनिफिशियल हैं। आपकी स्किन की टोन को लाइटर करने में, एक्सफोलिएट करने में और इवन टोन करने में बहुत ही मददगार साबित होंगी। और अब इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर रही हूँ, इसे मिक्स करके हम रख देंगे। अब 15 मिनट्स हो चुके हैं पैर सोक करने के लिए जो छोड़े थे। अब इसे हम अच्छी तरह से रब करेंगे। और ये जो छिलका हमने इसमें ऐड किया था लेमन का, इससे हम अच्छी तरह से नेल्स के इर्द गिर्द रब करेंगे। इससे क्या होगा कि मैल कुचैल भी साफ़ हो जाएगी, आपके जो नकल्स हैं डार्क वो भी ठीक हो जाएंगे और इससे आपके नेल्स पे शाइन भी आएगी। तो अच्छे तरह से इसे रब करना है। दोनों पैरों पे इसी तरह से अच्छी तरह से रब करके पैरों की सफाई करनी है। आप चाहें चाहें तो साथ में कोई झावा वगैरह या स्क्रबर भी यूज़ कर सकते हैं एड़ियों पे रगड़ने के लिए, डेड स्किन को रिमूव करने के लिए। बट यहाँ पर मैं स्क्रबर यूज़ नहीं करूँगी क्योंकि ये मेरी छोटी बहन है और स्कूल गोइंग है, तो बच्चों की स्किन थोड़ी नाजुक होती है, मगर आप अपने लिए स्क्रबर यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरह से अच्छी तरह वॉश करके अब हम जो है सेकंड स्टेप पे आएंगे। सेकंड स्टेप जो है स्क्रब है, जो हमने कॉफ़ी का स्क्रब बनाया था वो अच्छी तरह से पैरों पे लगा के पूरे पैरों पे और उसे अच्छी तरह से रब करना है। तो इससे जो मैल कुचैल बची कुची होगी और डेड स्किन जो है डल हुई वो रिमूव हो जाएगी। अब जो है अब पैरों को खुश्क करने के बाद बारी आती है मास्क की। तो मास्क के लिए ये चीज़ें चाहिए। जो है ये एक आलू है मीडियम साइज़ का, इसका मैंने पील ऑफ करके इसे और इस पर कश करके इसका रस निकाल लिया है। ये इसका जूस है, ये शहद है और ये है सीरलैक। आप चाहें तो पिसे हुए चावल या चावल का आटा भी यूज़ कर सकते हैं, मगर इसके रिज़ल्ट्स भी बहुत अच्छे हैं सीरलैक के और काफ़ी अच्छे रिज़ल्ट्स हैं और आसान भी है। ट्वेंटी रुपीज़ में आपके इस तरह से दो मैनी और pedicure हो सकते हैं। तो ये जो साशे है ये इसमें से मैंने खोल के ये दो टीस्पून भरकर मैं निकालूंगी सीरलैक के। ये मैंने दो टेबल स्पून डाले, थोड़ा सा और ऐड कर रही हूँ। अब इसी हिसाब से जो है हमने इसमें शहद भी यूज़ करना है। ये बहुत ही ज़बरदस्त सा मास्क तैयार होगा, बहुत अच्छा मॉइस्चर देगा आपके पैरों को, बहुत ही नरम मुलायम से शगुफ्ता से पैर हो जाएंगे आपके, हैं बहुत ही अच्छा लगेगा, आप ट्राई ज़रूर कीजिएगा। तो ये देखें शहद हमने डाला इसमें। अब हम इसमें अच्छी तरह इन दोनों चीज़ों को मिक्स करने के बाद आलू का रस इतना ऐड करेंगे कि ये अच्छा सा मास्क तैयार हो जाए।
तो ये अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद हम इसमें ये आलू का रस डाल रहे हैं, या आलू का जूस कह लें आप। ये एक स्पून मैंने डाला है, मेरे ख्याल से इतना इनफ होगा। अगर चाहें तो और भी ऐड कर सकते हैं आप, थिकनेस अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब चंद कतरे इसमें लेमन जूस के ऐड करेंगे। अब ये मास्क अप्लाई करें अपने पैरों पर, अच्छी तरह से पूरे पैरों को कवर कर दें इस मास्क से। ये देखें इस तरह से सारा अप्लाई करके, और जो है आप अपने पैरों पर फिर पॉली बैग से इस तरह से चढ़ा लें, या रैपिंग शीट अगर आपके पास है अवेलेबल तो आप उसे अच्छी तरह से पैरों को रैप कर लें ताकि ये जो है मॉइस्चर सारा इसका इसी में लॉक हो जाए। तो दोनों पैरों को इसी तरह से प्लास्टिक में रैप करके ट्वेंटी मिनट्स तक के लिए, फिफ्टीन टू ट्वेंटी मिनट्स तक के लिए छोड़ देना है। और उसके बाद फिर आप अपने पैरों को वॉश करेंगे अच्छी तरह से। और फिर उसके बाद हम कोई भी मसाज क्रीम लेके या लोशन लेके पैरों को खुश्क करने के बाद उस पर अप्लाई करेंगे, पैरों को मॉइस्चराइज़ करेंगे अच्छी तरह से। यहाँ पे मैं जॉनसन्स की क्रीम यूज़ कर रही हूँ, आप कोई भी लोशन या क्रीम ले सकते हैं मॉइस्चराइजिंग। अब अपनी पसंद का कोई भी नेल पेंट लगा लें। वैसे लाइट कलर के नेल पेंट ज़्यादा अच्छे लगते हैं पैरों पर, बट मेरे पास अभी यही अवेलेबल था तो मैंने ये लगाया। और इसी तरह से आपने मैनीक्योर भी करना है, बट मैंने टाइम की वजह से सिर्फ pedicure करके बताया है आपको। तो ये था आज का इजी सा Home made pedicure. उम्मीद है आपको पसंद आया होगा। और इसके रिज़ल्ट्स देखने के लिए आपको क्या करना होगा कि इसे अप्लाई करना होगा। और प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपको ये कैसा लगा। और अगर आपकी भी कोई प्रॉब्लम है स्किन से रिलेटेड, बालों से रिलेटेड, या फिर आप कोई निकाब स्टाइल लुक देखना चाहते हैं, तो जो भी आप चाहते हैं मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और मुझे इंस्टा पर भी डीएम कर सकते हैं ताकि मैं आपकी पसंद के मुताबिक वीडियोस बना सकूं। तो फिर मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।